दोस्तों, भारत में depression के मरीज बढ़ते जा रहे हैं। depression माने अवसाद। अवसाद की एक ऐसी प्रॉब्लम होती है जिसमें आपके आ, आपको मूड से संबंधित प्रॉब्लम आती है, यानी आपको स्ट्रेस होता है और स्ट्रेस की वजह से आप depression में चले जाते हैं। बहुत सारी medicine यूज़ होती है, उन्हीं medicines में एक medicine है fluoxetine. Fluoxetine capsules के फॉर्म में और टैबलेट्स के फॉर्म में आती है। ये मार्केट में 20 M G, eighty M G, forty M G की, की पोटेंसी में आती है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इसी टैबलेट के बारे में, आप बोल सकते हैं कैप्सूल के बारे में, जो मार्केट में अपने साल्ट नेम से आता है या फिर दूसरे ब्रांड से आता है, जो कि है fluoxetine टैबलेट्स या कैप्सूल्स। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटा सा क्वेश्चन मैं पूछूंगा और इस प्रश्न का उत्तर आपको इसी वीडियो में मिलेगा। बस आप वीडियो ध्यान से देखें, आप खुद समझ जाएंगे आंसर क्या है। मैं आंसर डायरेक्टली नहीं दूंगा। दोस्तों, क्वेश्चन है कि S S R I medicine क्या करती हैं और क्या मतलब ये काम कैसे करती हैं। तो S S R I medicine यानी selective serotonin reuptake inhibitor medicine या ड्रग्स। तो ऑप्शन नंबर एक है सेरोटोनिन का रीएब्जॉर्प्शन बढ़ा देती हैं, दूसरा सेरोटोनिन का रीएब्जॉर्प्शन कम कर देती हैं, तीसरा सेरोटोनिन को कम कर देती हैं, चौथा इनमें से कुछ नहीं। इसमें एक ऑप्शन सही है, आप कमेंट बॉक्स में इसका आंसर जरूर दीजिएगा। अगर आप वीडियो को ध्यान से देखेंगे तो आपको आंसर मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले अगर मैं बात करूं fluoxetine टैबलेट्स के बारे में, तो ये एक प्रकार की antidepressant medicine होती है और ऐसी एंटी डिप्रेसेंट जो नॉन सेडेटिव प्रॉपर्टीज वाली होती है, यानी कि एक ऐसी medicine जो आप depression के लिए तो खाएं लेकिन आपको वो सुलाए ना, तो ये उस प्रकार की medicine होती है। अब अगर मान लीजिए सेडेटिवनेस आपको चाहिए, मतलब डॉक्टर चाहता है कि आप सोएं, आपका depression सही हो, तो fluoxetine capsules या टैबलेट्स का एक कॉम्बिनेशन आता है अल्प्राजोलाम के साथ में जो यूज किया जाता है। पर यहाँ पे हम लोग प्लेन fluoxetine टैबलेट्स के बारे में बात कर रहे हैं। दोस्तों, ये एक प्रकार की S S R I medicine होती है, यानी सेलेक्टिव सेरोटोनिन रीअपटेक इनहिबिटर और एंटी डिप्रेसेंट, यानी कि एक ऐसी एंटी डिप्रेसेंट होती है जो S S R I group की होती है, यानी कि एक ऐसी medicine जो सेरोटोनिन के रीअपटेक को इनहिबिट करती है, जिससे हमारे बॉडी के अंदर में जो एक्स्ट्रा सेलुलर सेरोटोनिन होता है वो बढ़ जाता है, यानी कि हमारे बॉडी के अंदर में सेरोटोनिन की मात्रा बढ़ जाती है। ऐसे में सेरोटोनिन का काम क्या होता है ये जानना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और सेरोटोनिन क्या होता है। तो हमारे बॉडी के अंदर सेरोटोनिन की मात्रा बढ़ जाती है, यानी कि ये जो टैबलेट है ये ऐसे ही काम करती है। तो सेरोटोनिन एक केमिकल मैसेंजर होता है जो हमारे बॉडी के अंदर में हमारे मूड को फ्रेश करता है। इसके अलावा इसके बहुत सारे काम होते हैं, मैं सारा काम डिटेल में बात नहीं करूंगा यहाँ पे। बाकी आप इतना ही समझें कि ये हमारे मूड को फ्रेश करने का काम करता है और हमारे बॉडी की बहुत सारी जो फिजियोलॉजी है उसको ये कंट्रोल करता है।
ये हमारे बॉडी के अंदर में जो depression के फिजिकल सिम्टम्स होते हैं, चाहे वो नॉर्मल depression हो या फिर सीवियर depression हो या किसी भी प्रकार के ब्रेन से संबंधित कोई भी अवसाद की प्रॉब्लम हो, स्ट्रेस की प्रॉब्लम है, तो उसको ठीक करने का काम करता है सेरोटोनिन। तो हमारे बॉडी के अंदर में ये टैबलेट सेरोटोनिन की मात्रा को बढ़ा देती है, जिसकी वजह से सेरोटोनिन अपना काम सही से कर पाता है और हमें depression से निजात मिलती है। तो इस तरह से ये काम करता है। अगर इसके ब्रांड्स के बारे में बात करें तो ये मार्केट में अपने साल्ट नेम से भी आ जाता है और इसकी बहुत सारी ब्रांड मार्केट में अवेलेबल है, जैसे ये एंडेप ट्वेंटी के नाम से मार्केट में आता है, एफएलओ के नाम से आता है, फ्लोक्सेट के नाम से आता है, फ्लूडेक के नाम से मार्केट में और मेंटॉल के नाम से भी मार्केट में आता है। तो इसके अलावा भी बहुत सारी Medicines जो है अलग अलग ब्रांड से आती हैं, तो आप कोई भी ले सकते हैं जो भी आपको आसानी से मिल जाती है। नेक्स्ट अगर हम बात करें यूजेस के बारे में तो आपको पहले ही यूज़ के बारे में बता दिया गया है, तो लेकिन थोड़ा सा आप समझ जाएं कि ये हर प्रकार के depression में यूज़ होता है, माइल्ड से लेकर सीवियर depression में हम इसको यूज कर सकते हैं। स्पेशली ये ऐसे में यूज किया जाता है जब हमें किसी भी सेडेटस सेडेशन की रिक्वायरमेंट नहीं होती, यानी कि पेशेंट को कोई सुलाने की ज़रूरत नहीं होती है, तो इसे हम लोग प्लेन यूज कर लेते हैं। अब अगर बात की जाए इसके साइड इफेक्ट के बारे में, तो ये medicine अगर आप ज़्यादा यूज करते हैं तो आपको क्या साइड इफेक्ट देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे anxiety देखने को मिलती है। anxiety का मतलब क्या होता है कि आ, मतलब चिंता आपको हो सकती है। Anxiety is a type of the disease. मैं इसको यहाँ पे एक्सप्लेन नहीं करूँगा, आप इसकी मैं मैंने केवल हिंदी आपको बताई है कि anxiety क्या होती है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग anxiety के बारे में डिटेल में बात करेंगे, दो तीन वीडियो के बाद ही आएगी, और उसके ट्रीटमेंट के बारे में भी हम लोग बात करेंगे कि कौन सी medicine यूज करते हैं। इसके अलावा नर्वसनेस महसूस हो सकती है, इंसोम्निया हो सकता है, यानी कि आपको सोने में समस्या आ सकती है, और आपको ड्राउजीनेस फील होता है, और बहुत सारे जीआई कॉम्प्लिकेशंस देखने को मिलते हैं अगर आप लगातार ये medicine यूज कर रहे हैं, जैसे एनोरेक्सिया यानी भूख की कमी हो सकती है, डायरिया की प्रॉब्लम आ सकती है, नोजिया हो सकता है, यानी उकाई आ सकती है। इसके अलावा आपको लाइट हेडेक भी महसूस हो सकता है, सर में हल्का दर्द हो सकता है और पसीना होने की प्रॉब्लम भी देखने को मिलती है जब आप ये टैबलेट लगातार यूज कर रहे होते हैं। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं इसके कुछ स्पेशल प्रिकॉशंस के कि किन बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए, तो सबसे पहली चीज़ तो आपको अगर इससे एलर्जी है तो आपको ये medicine यूज़ नहीं करनी चाहिए। इसके अलावा ये कॉन्ट्राइंडिकेटेड होती है रीनल फेल्योर में और नर्सिंग मदर में, यानी कि अगर आपको रीनल फेल्योर है, किडनी से संबंधित प्रॉब्लम्स हैं, तो ये कॉन्ट्राइंडिकेटेड होती है, नुकसान कर सकती है, आपको medicine यूज़ नहीं करनी चाहिए। नर्सिंग मदर यानी कि जो ऐसी माँ होती हैं बच्चों को दूध पिलाती हैं, लैक्टेशन होता है, ब्रेस्ट फीडिंग करती हैं, वो भी ये medicine नहीं ले सकती हैं। चिल्ड्रंस में इसको यूज़ नहीं करते हैं और प्रेगनेंसी लैक्टेशन में यूज़ नहीं करते हैं। एंड uh, कुछ प्रिकॉशंस के साथ में अलग अलग बीमारियों में ये दी जा सकती है, जैसे एपिलेप्सी की प्रॉब्लम में दी जा सकती है, और रीनल या हिपैटिक या फिर कार्डियक डिजीज़ है, यानी कि आपको किडनी से संबंधित, गुर्दे से संबंधित या यकृत से संबंधित और आपको हृदय से संबंधित कोई समस्या है तो ये medicine आपको कुछ प्रिकॉशंस के साथ में ही दी जाती है। लास्ट में हम लोग बात कर लेते हैं fluoxetine टैबलेट्स के डोज के बारे में कि ये medicine दी कैसे जाती है, कितना लेना होता है। तो इनिशियली ये 20 mg दी जाती है दिन में एक बार मॉर्निंग के टाइम पे, पर अगर ये इसका कोई थेरेपेटिक रिस्पॉन्स आपको नहीं दिखता है तो कुछ हफ्तों के बाद हम इसे 20 mg से बढ़ा के 40 mg या 80 mg तक ले जा सकते हैं, पर डे दी जा सकती है medicine. यानी कि शुरुआत तो 20 mg से होगी, लेकिन अगर ये फ़ायदा नहीं करती तो धीरे धीरे इसकी डोज बढ़ाते हैं और वो 80 mg पर डे तक ले जा सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं ले जा सकते हैं। लेकिन याद रखें, बिना डॉक्टर की सलाह के आप खुद डोज ना बढ़ाएं, बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के ये medicine ना लें, क्योंकि एक प्रिस्क्रिप्शन medicine है और अगर आप बिना प्रिस्क्रिप्शन के ये medicine लेते हैं तो ये medicine आपको नुकसान भी कर सकती है, क्योंकि अगर आप डॉक्टर से सलाह लेते हैं तो ज़्यादा अच्छा ही होगा। तो कोशिश करें कि बिना प्रिस्क्रिप्शन के ये medicine यूज़ ना करें। दोस्तों, वीडियो आपको अच्छा लगा हो, कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और आपसे जो क्वेश्चन पूछा था उसका आंसर अगर आपको मिल गया शायद शुरुआत में ही, तो कमेंट ज़रूर करिएगा उसका आंसर क्या है। एंड हमारा पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर कर दीजिएगा और हमें हेल्थ मुखिया चैनल पर भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।